हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग ये Epidemic Diseases Act में जो सरकार कल अमेंडमेंट लेके आई है Ordinance के थ्रू, क्योंकि पार्लियामेंट अभी सेशन में नहीं है और डॉक्टर्स की काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी, डॉक्टर्स और हेल्थ वर्कर की, कि आप हम लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई स्ट्रिक्ट कानून लेके आए, स्ट्रिक्ट लॉ लेके आए। तो ये health workers को बचाने के लिए ये कल कैबिनेट ने फैसला लिया है। उसके पहले होम मिनिस्टर अमित शाह की एक मीटिंग हुई थी। अमित शाह की मीटिंग इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट और डॉक्टर्स के साथ हुई थी, जिसके बाद उन्होंने डॉक्टर्स को काफ़ी आश्वासन दिया था कि आपके खिलाफ अटैक रोकने के लिए सरकार काफ़ी सीरियस है और काफ़ी कड़े कानून लेके आएगी सरकार। तो उस मीटिंग के बाद जो आईएमए की और डॉक्टर्स की एक हड़ताल होने वाली थी, एक प्रोटेस्ट होने वाली थी 23 अप्रैल को, जिसको उन्होंने ब्लैक डे भी बोला था, वो उन्होंने कॉल ऑफ कर लिया। उसके बाद कैबिनेट की मीटिंग हुई, उसके बाद ये कानून लेके आई है सरकार Ordinance के थ्रू। और Ordinance लाने के लिए प्रेसिडेंट असेंट ज़रूरी होता है जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं हो तब, ठीक है। तो ये क्या लॉ है इस वीडियो में हम लोग समझेंगे, क्या-क्या अमेंडमेंट सरकार लेके आई है, क्या-क्या प्रोविजंस हैं इसमें, ये वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं मेरा चैनल BackBenchers Guru. अगर आपने चैनल अभी तक SCRIBE नहीं किया तो SCRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर अपडेट्स videos के मिलते रहें। तो सीधा आते हैं कि ये मेडिकल फ्रेटर्निटी की काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिमांड थी कि उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, पैरामेडिक्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, और आप इन फोटोज़ में देख पा रहे होंगे कि काफ़ी ज़्यादा इन पे अटैक्स बढ़ गए हैं। ये Coronavirus, Coronavirus सिचुएशन में इन पे अटैक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और इससे प्रोटेक्ट करने के लिए सरकार इनको कानून का प्रोटेक्शन दी है ताकि इन पे अटैक्स कम हो, वायलेंस ना हो और इनको प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है, और ताकि डॉक्टर्स अपना काम अच्छे से कर सकें, क्योंकि अभी आपको पता है कि पैंडमिक सिचुएशन है पूरी दुनिया में और डॉक्टर्स का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनको कोरोना वॉरियर्स भी बताया जा रहा है। इस एक्ट में जो अमेंडमेंट लेके आई है तो वायलेंस अगेंस्ट डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ कॉग्निजेबल किया गया है। कॉग्निजेबल मतलब इसको सीरियस नेचर का माना जाएगा। अगर आप डॉक्टर के खिलाफ वायलेंस करते हैं या फिर उन पे अटैक्स होते हैं तो उनको सीरियस ऑफेंस माना जाएगा और वो non-bailable होगा, ठीक है। ये पहला प्रोविजन इन्होंने, ये 1897 का जो एक्ट था ये अंग्रेजों के ज़माने से एक्ट है, 1897 करीब 120 साल पुराना ये लॉ था, इसको अमेंड करके सरकार लाई है और यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने ये बताया प्रेस को आके। आप इस वीडियो में भी सुन सकते हो उन्होंने क्या बताया, ठीक है।
Epidemic Diseases Act 1897 बहुत पुराना कानून है। उस कानून के तहत 123 साल पहले वाला कानून है, उस कानून के तहत उसमें बदलाव करके यह अध्यादेश लागू करने का निर्णय आज मंत्रिमंडल ने किया है।
अब ये होगा कि इस तरह का अपराध ये कॉग्निजेबल भी होगा और नॉन बेलेबल होगा। ये संज्ञान भी लिया जाएगा, संज्ञान योग्य भी होगा और जमानत न मिलने वाला होगा। 30 दिन में इसकी इन्वेस्टिगेशन पूरी होगी। सीनियर इंस्पेक्टर के लेवल पे ही इन्वेस्टिगेशन होगी और एक साल में फैसला आएगा और सजा भी कड़ी सजा का प्रावधान किया है। 3 महीने से 5 साल सजा हो सकती है अगर इन पर हमले हुए या कोई नुकसान किया, और 50,000 से 2 लाख रुपए तक का जुर्माना देना पड़ सकता है।
प्रकाश जावड़ेकर ने ये कहा कि government would act tough, government एकदम स्ट्रिक्ट एक्शन लेगी उसके अगेंस्ट जो कि डॉक्टर्स को अटैक करेंगे, पैरामेडिक्स को अटैक करेंगे और आशा वर्कर को अटैक करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये अटैक्स काफ़ी बढ़ गए थे रिसेंटली, ठीक है। उसके बाद ये नॉन बेलेबल ऑफेंस होगा, ठीक है। Ordinance में ये प्रोविज़न लाया गया है कि डॉक्टर के अगेंस्ट अटैक नॉन बेलेबल होगा और कॉग्निजेबल होगा और इन्वेस्टिगेशन 30 दिन के अंदर किया जाएगा, 30 डेज के अंदर इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा अगर किसी के अगेंस्ट अटैक होता है। और जो भी अक्यूज्ड गिल्टी पाया जाएगा उसको 3 महीने से 5 साल तक की सज़ा हो सकती है और पेनाल्टी भरना पड़ेगा 50,000 से 2 लाख रुपए तक का, ठीक है। और अगर केसेस बहुत सीरियस है और वायलेंट केसेस का नेचर बहुत सीरियस है तो 1 लाख से 5 लाख का फाइन हो सकता है और 7 इयर्स तक का जेल हो सकता है, ठीक है, 7 साल तक का जेल हो सकता है और 1 लाख से 5 लाख रुपया फाइन भरना पड़ सकता है अगर काफ़ी क्राइम वायलेंस सीरियस है, ठीक है। और अगर उनके प्रॉपर्टी को, प्राइवेट क्लिनिक्स या उनके व्हीकल को डैमेज किया जाता है तो दुगना चार्ज करेगा, दुगना चार्ज ट्वाइस चार्ज करेगी सरकार, जो भी उसकी प्रॉपर्टी की दाम है उससे डबल चार्ज करेगी सरकार, उससे वसूलेगी सरकार, ठीक है। और इससे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, आशा वर्कर को प्रोटेक्ट किया जाएगा इस लॉ के थ्रू। प्रेसिडेंट सैंक्शन देंगे तभी ये Ordinance एक्शन में आएगा, ठीक है। तो ये इसका क्या मतलब है, ये लॉ का मतलब क्या है? ये लॉन्ग पेंडिंग डिमांड थी डॉक्टर्स की, पहले भी अटैक्स हुए थे लेकिन ये अभी COVID-19 सिचुएशन में ये अटैक्स बढ़ गए हैं, तो इसके लिए सरकार लेके आई है डॉक्टर्स का बचाने के लिए और health workers को बचाने के लिए। और पास्ट में भी काफ़ी अटैक हुए हैं और ये COVID-19 सिचुएशन में तो आप लोग ये तस्वीरें और न्यूज़ चैनल पे काफ़ी videos आते हैं उसमें आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। और इसके बाद मैंने बताया कि आईएमए का जो प्रोटेस्ट होने वाला था डॉक्टर्स का, ब्लैक डे के रूप में ऑब्जर्व करने वाले थे ये लोग, तो उनको ये विड्रॉ कर लिया है होम मिनिस्टर के अश्योरेंस के बाद, ठीक है। और ये इनको फ्यूचर अटैक से बचाएगा। तो ये Epidemic Diseases Act 1897 ओरिजिनली क्या था? ये 1897 में इनैक्ट किया गया लॉ था, ये ब्रिटिश द्वारा लाया गया लॉ है जो 1897 में ब्यूबोनिक प्लेग जो मुंबई में, ये एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए ध्यान रखिएगा। ये 1897 में ब्यूबोनिक प्लेग को रोकने के लिए लाया गया था ब्रिटिश के थ्रू। और ये एपिडेमिक को कंटेन करने के लिए ये लॉ है और आज तक इसको अपडेट नहीं किया गया, अभी गवर्नमेंट Ordinance के थ्रू लाई है। इसमें सेंट्रल, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को स्पेशल पावर्स मिलते हैं किसी भी एपिडेमिक को रोकने के लिए, जब ऑर्डिनरी लॉ, ऑर्डिनरी लॉ काम नहीं करता है। ऑर्डिनरी लॉ काम नहीं करता है, इसमें स्पेशल पावर होते हैं, आप किसी भी को भी क्वारंटाइन कर सकते हैं, ऐसा इसमें प्रोविजंस है। और इसको कंटेनमेंट मेजर्स के रूप में देखा जाता है, कोई भी डिजीज फैले ना इसलिए, ठीक है। इंडिया में इसको पहले भी यूज़ किया गया है स्वाइन फ्लू को रोकने के लिए, कॉलरा को रोकने के लिए, मलेरिया को रोकने के लिए, डेंगू को रोकने के लिए, ठीक है। और 2018 में गुजरात में कॉलरा फैल रहा था, उसमें इसको एक्ट को इनएक्ट किया गया था, ठीक है। 2015 में डेंगू और मलेरिया चंडीगढ़ में फैल रहा था, उसको रोकने के लिए भी यूज़ किया गया था। और 2009 में पुणे में स्वाइन फ्लू को रोकने के लिए किया गया था। और COVID-19 सिचुएशन को भी टैकल करने के लिए हम लोग Epidemic Diseases Act और काफ़ी सारे नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, उनके साथ साथ इसको भी इनएक्ट कर रहे हैं COVID-19 को फैलने से रोकने के लिए। तो इसमें एक प्रोविजन और ऐड किया गया है डॉक्टर्स और health workers को बचाने का। होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को SCRIBE कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना मत भूलिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.